प्यारे साथियों नमस्कार, एक और वायरल वीडियो हम आपके लिए लेकर आए हैं। इस टाइप के क्वेश्चन कई बार कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे गए हैं। यकीन मानिए आज के बाद इस समस्या से आपको हम संपूर्ण समाधान देंगे। अगर किसी एग्जाम में आपसे प्रश्न पूछे कि सर अगर छह पर पावर तेरह को यदि हम पांच से भाग दें, point to be noted my dear student, छह पर पावर तेरह को यदि पांच से भाग दिया जाए तो शेषफल, शेषफल यानी रिमाइंडर कितना बचेगा। देखिए अगर किसी संख्या में नॉर्मली भाग देना है तो वो तो तुरंत झटपट भाग देके हम कर लेते हैं सॉल्यूशन, लेकिन अगर पावर वाला क्वेश्चन रहे, छह पर पावर तेरह या कुछ भी रहे, ठीक है, तो आज इस तरह के प्रश्नों का एक संपूर्ण सॉल्यूशन आपको देने वाले हैं। पहला सवाल स्क्रीन पर आपको दिख रहा है, बिल्कुल बहुत ही बेहतरीन क्लास है। पंद्रह से बीस क्वेश्चन आज हम बताएंगे और सब कुछ सिखा के जाएंगे। छह पर पावर तेरह को कितने से भाग देना है, पांच से भाग दिया जाए तो शेषफल क्या बचेगा। एक बहुत ही शानदार रामबाण उपाय याद रखिएगा हमारा, ठीक है, कि अगर छह पर पावर तेरह भागे पांच हो, यानी जिसमें भाग देना है, यानी इससे ऐसे सीधे सीधे समझिएगा कि इससे अगर ये एक कम हो, पावर कुछ भी हो उससे मर मत, हमें मतलब नहीं है, छह पर पावर तेरह हो, तेईस हो, दो सौ हो, चार सौ हो, अगर जिससे हम भाग दे रहे हैं और जिसमें हम भाग दे रहे हैं six to the power thirteen में दे रहे हैं ना, तो छह से अगर ये एक कम हो, याद रखिएगा पावर कुछ भी हो हमें कोई मतलब नहीं है, ऐसे प्रश्नों का जो उत्तर होता है वो उत्तर होगा एक। बात एकदम क्लियर हुआ। Six to the power thirteen divided by five, छह पर पावर तेरह में अगर हम पांच से भाग देंगे तो हमें एक क्या बचेगा भाई, शेषफल। रिमाइंडर के रूप में हमें क्या बचेगा, शेषफल। अगर मान लीजिए आपसे कहता कि सेवन टू दी पावर, ठीक है, seven to the power fifty divided by six, ठीक है, seven to the power fifty या फिर कुछ भी मान लीजिए सिक्स नहीं, यहां पर मान लीजिए fifty seven to the power fifty divided by fifty six रहे, यानी एक कम रहे, तो हम क्या कहेंगे, कहेंगे सर ऐसे प्रश्नों का उत्तर एक होता है। बात एकदम क्लियर है, रट लीजिए, अगर समझ नहीं आ रहा है तो आप रट लीजिए बी नंबर ऑप्शन। अगर छह पर पावर तेरह को पांच से भाग देंगे तो हमारा जो शेषफल बचेगा वो एक बचेगा हर स्थिति में। जैसा कि आप देख लीजिए क्वेश्चन नंबर दो कह रहे हैं सत्रह पर पावर दो सौ, बहुत बेहतरीन सवाल है। कह रहे हैं सत्रह पर पावर दो सौ को अगर हम सोलह से भाग दें, सत्रह पर पावर 200 को हम डिवाइड कितने से करेंगे? सोलह से। बस इतना देख लीजिए, क्या इससे एक ये कम है? कहेंगे जी सर ये 17 टू दी पावर 200 है, चाहे पावर सम हो विषम हो, ये एक कम होना चाहिए, ये सत्रह है और ये सोलह है, तो ऐसे में शेषफल कितना बचेगा? अभी अभी हमने बताया कि शेषफल एक बचेगा। ये बड़ा ही बेहतरीन सवाल हम आपके स्क्रीन के ऊपर लेकर आए। इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करिएगा। और हमारा ये चैनल, ये जो हमारा DREAM CLASSES है, ये हमारा मेन चैनल है, इसको भी जरूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि यहाँ पर भी अब आपको बहुत अच्छे अच्छे कंटेंट मिलेंगे। और इस बुक, ये बुक बिल्कुल मोहताज नहीं है किसी पहचान का, जरूर इस बुक को अपने घर मंगवाइएगा। ये हमारे द्वारा लिखी हुई पहली किताब है, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में फ्लिपकार्ट के थ्रू तीन से चार दिन में। इसी को कहते हैं भाई ट्रिकी मैथ ब्रह्मास्त्र, नाम तो सुना ही होगा आपने। चलिए आगे बढ़ते हैं और हमारे एप्लीकेशन को जरूर इंस्टॉल करिएगा, बहुत सारी सुविधाएं आपको उपलब्ध होगी। देखिए पच्चीस, सॉरी पच्चीस पर पावर पच्चीस और डिवाइडेड बाई छब्बीस, यानी पच्चीस पर पावर पच्चीस। देखिए अगर यही क्वेश्चन ऐसे रहता, अगर मान लीजिए कि रहता पच्चीस पर पावर पच्चीस डिवाइडेड बाई चौबीस, तो कहते कि सर शेषफल एक होता। सही बात या गलत बात? क्योंकि इस पर ऑलरेडी डिस्कस हो चुका है। लेकिन यहाँ कुछ नया दिख रहा है आपको। क्या दिख रहा है भाई? यहाँ दिख रहा है कि सर आप तो कह रहे थे कि भाई छोटा रहेगा छोटा रहेगा, इस बार तो यही बड़ा हो गया। पावर कुछ भी रहे, सम विषम कोई मतलब नहीं। पच्चीस पर पावर पच्चीस है और उसको कितने से भाग दे रहे हैं? छब्बीस से भाग दिया जाए तो शेषफल। याद रखिएगा कि किसी भी संख्या के ऊपर कोई भी पावर हो, अगर भाग देने वाली संख्या इससे एक कम रहे तब तो आंसर एक होगा, लेकिन इससे एक ज्यादा रहे तो इसमें अगर पूछे कि शेषफल कितना होगा तो याद रखिएगा शेषफल वही संख्या होगा जिसमें हम भाग दे रहे हैं। तो पच्चीस में भाग दे रहे हैं ना, जिससे नहीं जिसमें भाग दे रहे हैं, यानी इस प्रश्न का उत्तर पच्चीस होगा। ठीक है, अगर याद रखिएगा n to the power, n to the power कुछ भी रहे, x बराबर n plus one रहे तो आपका रिमाइंडर जो होगा वो n होगा। खैर इसको समझने की कोई आवश्यकता ही नहीं है, साक्षात जब हम आपको समझा ही रहे कि भाई पच्चीस के ऊपर पावर पच्चीस रहे और भाग अगर आपको एक कम से देना रहे तब तो आंसर एक, लेकिन एक ज्यादा यानी छब्बीस से देना रहे तो आपका रिमाइंडर जो होगा वही होगा जिसमें हम भाग दे रहे हैं। जैसे मानकर चलिए कि पचास पे पावर 45 डिवाइडेड बाई 41 रहे, सॉरी 41 नहीं 51, ठीक है, डिवाइडेड बाई 51 रहे, तो ये इससे अगर यही क्वेश्चन कि 50 पे पावर 45 और डिवाइडेड बाई 49, तो ये तो अभी कुछ देर पहले ही हमने सीखा कि सर इसका उत्तर एक होगा। अगर जिस पे हम भाग दे रहे हैं उस पे ऊपर कोई भी पावर है, अगर ये एक कम रहे तो आंसर शेषफल एक होगा। लेकिन 50 पे पावर 45 और अगर हम भाग इक्यावन से दे रहे हैं यानी एक ज्यादा से, तो आपका उत्तर वही होगा जिसमें हम भाग दे रहे हैं। बातें एकदम क्लियर है, कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, ऐसा नहीं कि भाई रट के जो आया लिखा दिए पढ़ा दिए, ऐसा कुछ नहीं। एक लेवल देंगे। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा तो हमें बहुत अच्छा लगेगा और यकीन करिए कि आपके लिए हर एक दिन हर एक समय आपके लिए इस चैनल के ऊपर भी अच्छे अच्छे ट्रिक्स और कॉन्सेप्ट हम आपके लिए लाते रहेंगे। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर, यहां देखिए, अब कह रहे हैं भाई फिर से एक सवाल, उम्मीद है कि बन जाएगा। सत्रह पे पावर सेवनटीन, सॉरी हाँ जी, seventeen to the power two hundred divided by eighteen. याद करिए सत्रह पे पावर दो सौ हो, अगर उसको हम अठारह से भाग दें, बात क्लियर है ना, सत्रह पे पावर अगर दो सौ हो और उसको हम अठारह से भाग दें, तो हमने बोला कि अगर ये एक एक्स्ट्रा हो जाता है तो वैसे प्रश्न में वही आंसर होगा, आई मीन इस प्रश्न का जो शेषफल होगा वो वही होगा जिसमें हम भाग दे रहे हैं। तो सत्रह में भाग दे रहे हैं, जिससे भाग दे रहे मतलब नहीं है, जिसमें दे रहे हैं, तो आपका पहला नंबर ऑप्शन आंसर हो गया। चार क्वेश्चन क्लियर हो गया। अब बिल्कुल जल्दी जल्दी समझिएगा। अब देखिए कुछ अजीबो गरीब प्रश्न है। सवाल है कि सर अगर दो पर, यहां ध्यान दीजिए बिल्कुल बेहतरीन ढंग से, कि सर अगर दो पर पावर एक, देखिए कोई जान पहचान नहीं है इस क्वेश्चन का, दो पर पावर इकतीस हो और इसको भाग देना है पांच से, ये ना तो एक ज्यादा है ना तो एक कम है, भाई कहाँ दो कहाँ पांच, तीन का अंतर आ गया। ध्यान से, हो सकता है सात से भाग रहे, आठ से भाग रहे, कुछ भी रहे। अगर दो पर पावर इकतीस है और इसको कितने से डिवाइड करें, करें पांच से विभाज्य किया जाए तो या विभाजित किया जाए या सीधे सीधे कहे सर भाग दिया जाए, तो रिमाइंडर कितना बचेगा शेषफल। तो याद रखिएगा कि इसका कोई ट्रिक बनता ही नहीं है, लेकिन हमारा भाई रामबाण ट्रिक है। हमने कहा कि हम हमेशा बच्चों के लिए कुछ स्पेशल लेकर आते हैं, तो ये इस प्रश्न में एक रामबाण ट्रिक हम ये लगाएंगे कि देखिए two to the power thirty one, अगर पावर, ध्यान से हमारी बात सुनिए, अगर पावर विषम हो, पावर क्या हो भाई, अगर पावर विषम हो, ठीक है, तो अपने प्रश्न को क्लियर करने के लिए पावर में एक या तीन लगाएंगे, मतलब उस इकतीस के जगह एक या तीन लगाएंगे। अगर कोई पावर विषम हो और एक ऐसी संख्या से हमें भाग देना हो जिसमें ना तो एक का अंतर आता है, ना तो एक ज्यादा हो, ना तो एक कम है, नहीं है ना, तीन रहता एक रहता तो बात की बात था। अगर पावर विषम हो और अंतर लंबा चौड़ा हो, दो चार पाँच सात का अंतर हो, तो पावर को मतलब प्रश्न को डील करने के लिए पावर छोटा किया जाता है। और छोटा कितना करेंगे, या तो एक लिखेंगे या तो दो। अगर इसी प्रश्न में पावर सम रहता, अभी फिलहाल है तो नहीं, अगर पावर सम रहता तो प्रश्न को डील करने के लिए पावर में या तो दो लगाते या तो चार लगाते, मतलब वो इकतीस हट जाएगा। कहिए सर कैसा रामबाण उपाय दे रहे, एक बार देख कर तो देखिए। तो आप मान लीजिए कि अगर हम अपने ऑप्शन के हिसाब से पावर विषम है तो हम दो पर पावर एक भागे पांच देंगे। बताइए दो भागे पांच आएगा कुछ आंसर? आएगा ही नहीं भाई, देख लो कोई है ऑप्शन में टू बाई फाइव नहीं। तो हमारा दो पर पावर एक काम नहीं किया, पहले एक से शुरू करेंगे फिर तीन, तो दो पर पावर तीन देंगे डिवाइडेड बाई फाइव, मतलब वो इकतीस के जगह या तो एक या तो तीन आ जाएगा। तो एक हमने रखा, काम नहीं किया, तीन रखे तो दो का क्यों हो गया आठ भागे पांच। अब बताइए आठ भागे पांच करेंगे तो पांच एक कम पांच, शेषफल कितना बच गया? अरे आठ में पांच से भाग देंगे तो तीन शेष बचेगा ना, तो लीजिए ना, वही तो चाहिए था हमें। ये ये रामबाण उपाय है, कॉपी में जरूर नोट करिएगा कि पावर अगर विषम हो तो प्रश्न को डील करने के लिए पावर छोटा करते हैं, या तो पावर एक लगाएंगे या तो पावर तीन। अगर पावर सम हो और प्रश्न को डील करना हो, ऐसी स्थिति में जब एक से ज्यादा या एक से कम अंतर हो, ठीक है ना, मतलब अंतर दो का, चार का, दस का, कुछ भी हो सकता है। जैसे एक सवाल हम आपके स्क्रीन के ऊपर रखते हैं, यहाँ पर देखिए। अच्छा इसमें ऐसे याद रखिएगा, मान लीजिए कि अगर एक सवाल हम अपने मन से देते हैं, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, कैसा क्वेश्चन था ये, हाँ, दो पर पावर इकतीस है ना। मान लीजिए अगर दो पर पावर इकतीस ना होकर भाई दो पर पावर बत्तीस रहता और डिवाइडेड बाई फाइव ही रखते, ठीक है, तो शेषफल कितना आता? यहाँ ध्यान दीजिए, एक सवाल हमने अपने मन से रखा है आपके स्क्रीन के ऊपर कि दो पर पावर इकतीस ना रह के अगर दो पर पावर बत्तीस रहता तो फिर शेषफल क्या होगा। तो आप देखिए, अब इसमें तो एक का अंतर है ही नहीं रहता तो फिर वही ट्रिक लगा देते हैं स्टार्टिंग वाले दो तीन जो प्रश्न बने हैं। तो ऐसे में हम क्या करेंगे कि प्रश्न को डील करने के लिए पावर छोटा करेंगे, पावर या तो दो या तो चार। तो पहले दो पर पावर बत्तीस के जगह दो दिए, दो भागे पांच, बताइए चार में पांच से भाग लगेगा? नहीं लगेगा, पॉइंट में आंसर आएगा, पॉइंट में आपका ऑप्शन नहीं रहेगा ऐसे प्रश्नों में, क्योंकि रिमाइंडर हमेशा पॉइंट में नहीं होता, वो तो अलग बात है। तो दो पर पावर दो नहीं हुआ तो हम दो पर पावर चार दिए, ठीक है, डिवाइडेड बाई फाइव। तो दो पर पावर चार, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, सोलह भागे पांच किए। आप ही बताइए कि ऐसे प्रश्न में शेषफल कितना बचेगा। कहेंगे सर पांच तिया पंद्रह, शेषफल हमारा बच गया एक। तो ऐसे प्रश्नों का उत्तर क्या हो जाता है, एक विषम पे बता दिए, एक सम पे बता दिए। कब? जब जब भाग देने वाले में अंतर एक से ज्यादा हो, दो तीन चार पांच छह सात आठ कुछ भी हो, एज लाइक दिस कुछ भी, ठीक है ना। चलिए अब बनेगा आपसे सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर एक बहुत ही शानदार सवाल कि 67 to the power 67 plus 67 को यदि अड़सठ से भाग दिया जाए, 68 से भाग दिया जाए, तो बताइएगा कि ऐसे प्रश्न में उत्तर। देखिए रूल याद करिए कि सड़सठ पे पावर सड़सठ प्लस सड़सठ है, क्योंकि वो सड़सठ नहीं रहता तब तो फिर वो टाइप वन और टाइप टू वाला रूल लगता है। तो हम यहाँ पर वही रूल लगाएंगे कि प्रश्नों को छोटा करने के लिए विषम में पावर एक या तीन, सम में पावर दो या चार। तो अभी फिलहाल विषम है तो आप क्या सड़सठ पे पावर एक लिख सकते हैं? काई नहीं लिखेंगे, बिल्कुल लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। अब प्लस सड़सठ और अब भाग दे दीजिए अड़सठ से। ये सर ऐसा आपने कैसे किया? वही अभी जो ये रूल हम लगा रहे थे कि अगर इस तरह का ये रूल जो कि भाई अगर पावर विषम संख्या हो और डिवाइड करने वाली संख्या कुछ और हो जिसमें अंतर एक ना हो, तो इस पावर के जगह पर या तो एक या तो तीन, तो हमारा एक से काम चल गया, ठीक है। एक से तीन तब देंगे जब एक से काम नहीं चलेगा। तो सड़सठ पर पावर एक सड़सठ और छः छः बारह सात सात चौदह, एक सौ चौंतीस, और एक सौ चौंतीस में आप अड़सठ से भाग दीजिएगा ना तो हमको लगता है अड़सठ दूनी होता है एक सौ छत्तीस, हमको लगता है कि छियासठ शेषफल बचेगा। आप करके देख लीजिए, एकदम गारंटी की बात कर रहे हैं, हंड्रेड परसेंट आंसर होगा आपका। समझ में आ रहा है? एकदम मक्खन है। ये रूल कहाँ लगाएं? ये रूल पीछे वो वाला रूल लगाएं जिसमें अगर अलग, देखिए कहिएगा सर ये तो एक ही का अंतर है सड़सठ अड़सठ में, तो आप भूल काहे रहे कि भाई सड़सठ जुट भी तो रहा है, तो एक कैसे एक से ज्यादा का अंतर हो गया। अगर ये सड़सठ पर पावर, देखिए सड़सठ पर पावर सड़सठ डिवाइडेड बाई अड़सठ रहता तो याद करिए कि हमारा जो आंसर हो जाता वो ये सड़सठ ही हो जाता, क्योंकि अगर पावर भाग देने वाला एक अधिक हो तो आंसर वो होता है जिसमें भाग देना है। एक कम रह, कम रहता, देखिए याद करिए ना कि अगर एक कम रहता, जैसे यहाँ पर देखिए, ठीक है ना, कि अगर एक कम रहता तो आंसर एक हो जाता है ना, six to the power thirteen by five, तो एक कम है ना, देखिए एक कम है तो आंसर कितना होता है एक, और एक अधिक है, यहाँ देखिए, ठीक है, एक अधिक है, अभी कमी वाला है, यहाँ देखिए एक अधिक है तो आंसर वही होगा जिसके ऊपर हम पावर लगा रहे हैं, ठीक है ना। तो चीजों को तो समझ पा रहे हैं आप लोग, एक बेहतर कॉन्सेप्ट, यकीन मानिए आधे घंटे बीस मिनट की इस क्लास में बहुत कुछ सिखा देंगे हम आपको। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, सिक्सटी एट होगा। बात क्लियर है? इन सब प्रश्नों से स्टूडेंट भागते हैं, हमें पता है आप भागते हैं, लेकिन याद रखिएगा असली इन, इन, असली जो इम्तिहान है ना वो यहीं पर है, यहीं पर आपका रिजल्ट रुकेगा, फिर आप अपने आप पे पछताओगे कि भाई बहुत बड़ी समस्या, बहुत बड़े टॉपिक को हमने मिस कर दिया है। चलिए एक और सवाल।
अब सब वही रूल लगेगा, ठीक है, कि भाई क्योंकि इसलिए लगेगा ना क्योंकि ये जैसे अगर 45 पर पावर 45 भागे 45 पर पावर सैतालीस प्लस दो भागे चौवालीस रहता तो वो टाइप वन टाइप टू का रूल लगा सकते थे, लेकिन ये नहीं रहता तब। लेकिन ये है ना, ये एक डिस्टर्बिंग एलिमेंट्स है। तो याद करिए कि 45 पर पावर सैंतालीस है तो पावर छोटा करने के लिए या तो एक लगाएंगे पावर में या तो तीन, तो एक से काम हो रहा है। 45 पर पावर एक हो गया प्लस दो और डिवाइडेड बाई फोर्टी फोर, तो 45 पर पावर एक, पैंतालीस दो सैंतालीस, सैंतालीस भागे चौवालीस करेंगे तो हमें हमें तो सिर्फ शेषफल ही चाहिए ना, तो शेषफल चौवालीस से कम चौवालीस से तीन शेषफल बचेगा। देखिए आपके प्रश्न में है कहीं पर बी नंबर ऑप्शन आपका तीन आंसर। तो चीजों को एकदम मेच्योरिटी के साथ समझिए ताकि आगे चल के दिक्कत ना हो। यकीन करिए ऐसे प्रश्न बहुत एग्जाम में पूछे जाते हैं। सवाल एक और आपके स्क्रीन के ऊपर है, ठीक है, सत्ताईस पर पावर अट्ठाईस, सत्ताईस पर पावर अट्ठाईस माइनस वन, तो याद करिए सत्ताईस पर पावर अट्ठाईस है और माइनस वन है और इसको डिवाइडेड डिवाइड करना है छब्बीस। तो एक का अंतर तब होता है जब ये माइनस वन नहीं रहता था। तो याद करिए कि सत्ताईस पर पावर अट्ठाईस है, अगर पावर एक विषम संख्या हो और हमें उस संख्या से भाग देना जिसके बीच अंतर एक नहीं हो, तो हमें पावर में याद करिए कि हमने बोला था कि पावर में या तो दो लिखेंगे या तो चार लिखेंगे, सम में पावर दो या चार, विषम में एक या तीन बोला था ना हमने। तो ऐसे में चार क्यों लिखना जब दो पर काम आए, तो सात सात सत्ते उनचास, सात सत्ताईस का स्क्वायर, क्योंकि सत्ताईस के पावर दो करेंगे ना, सत्ताईस के पावर दो माइनस वन और डिवाइडेड बाई ट्वेंटी सिक्स, तो सत्ताईस के पावर दो होता है सात सौ उनतीस माइनस वन बागे छब्बीस, तो सात सौ अट्ठाईस होगा, सात सौ अट्ठाईस बागे छब्बीस करिएगा ना, करके देखिए ये अट्ठाईस बार में पूरा पूरा कट जाएगा, ठीक है। तो ये पूरा पूरा कट जाएगा अट्ठाईस बार में, तो आपका शेष कितना बचेगा, क्योंकि पूरा पूरा कट, भागफल बोलता तो अट्ठाईस बोलता, लेकिन रिमाइंडर की बात कर रहा है, तो जब पूरा पूरा कट जाएगा ना तो रिमाइंडर जीरो हो जाएगा। करके देख लीजिएगा, एकदम सौ प्रतिशत गारंटी है कि आपका, आपको बिल्कुल भी डाउट नहीं हो रहा है। एक बार और रिकॉर्डेड देख लीजिएगा दोबारा इस वीडियो को, ताकि दिक्कत ना हो इन फ्यूचर। कैसे किया हमने समझे कि अगर सम संख्या हो तो पावर कितना देना चाहिए, एक बार ध्यान से देखिएगा, अगर सम संख्या हो तो पावर दो देना चाहिए, समझ रहे ना, दो या चार। तो सत्ताईस पर पावर सम संख्या है ना, दो माइनस एक डिवाइडेड बाई छब्बीस, सत्ताईस का स्क्वायर होता है सात सौ उनतीस में एक गया और इसको छब्बीस से भाग देंगे तो सात सौ उनतीस भागे छब्बीस, सॉरी सात सौ उनतीस में एक गया, सात सौ अट्ठाईस हो गया ना, सात सौ उनतीस में एक गया तो भाई ये बचा सात सौ अट्ठाईस, और ये अट्ठाईस बार में पूरा पूरा कट गया। जब पूरा पूरा कट गया तो प्रश्न कटने का थोड़ी पूछ रहा है, प्रश्न तो पूछ रहा है कि ऐसे प्रश्न में शेषफल क्या होगा, तो शेषफल जीरो होगा। बात एकदम क्लियर समझ में आई। आगे बढ़ते भाई, एक और सवाल देखिए, इस बार पावर विषम है।
सैतालीस पर पावर इकतालीस भागे पांच को चालीस से भाग देंगे। अगर ये पांच नहीं रहता ना तो टाइप वन और टाइप टू का रूल लगाते, लेकिन सैतालीस पर पावर इकतालीस भागे पांच है तो सैतालीस पर पावर इकतालीस करेंगे तो पावर या छोटा करने के लिए एक या तीन, तो एक ही लगाए ना, सैतालीस पर पावर एक माइनस पाँच भागे चालीस, तो सैतालीस पर पावर एक सैतालीस, सैतालीस में पाँच गया बयालीस, बयालीस भागे चालीस करेंगे तो ये नहीं पूछ रहे कितने बार में लगेगा, शेषफल पूछ रहा है, तो शेष कितना बचेगा, दो बचेगा, जो आपके सी नंबर ऑप्शन में है। आगे बढ़े, चलो एकदम मक्खन की तरह गणित को सॉल्व करते चलिए। फिर से वही क्वेश्चन, सैतालीस पर पावर सैतालीस, तो बताए थे ना छोटा करने के लिए पावर एक या तीन, तो सैतालीस पर पावर एक सैतालीस माइनस चार भागे आठ, तो सॉरी भागे आठ, तो सैतालीस में से चार गया तैतालीस भागे आठ, ठीक है, आठ पचे चालीस, शेष कितना बचेगा, आठ पचे चालीस हो गया ना, शेष बच गया हमारा तीन, आठ पचे चालीस, रिमाइंडर थ्री, ठीक है। चलो भाई अगला क्वेश्चन, एक और सवाल, यहाँ देखिए चार पर पावर उन्नीस प्लस दो किस संख्या से पूर्णता विभक्त होगी। तो चार पर पावर उन्नीस है, तो अगर पावर विषम है तो प्रश्न को डील करने के लिए हमने बोला था कि पावर या तो एक लगाएंगे या तो तीन, तो चार पर पावर पहले एक रखे प्लस दो, दो किए तो चार एक छः, बताइए छः से किसी संख्या में भाग लगेगा इतना में से, कहेंगे नहीं छः तो छोटा हो जाएगा, संख्या ही बड़ा है, तो चार पर पावर एक ना रखकर हम चार का क्यू लेंगे, क्योंकि पावर तीन लेंगे, क्योंकि संख्या को क्लियर करने के लिए ना, प्रश्न को छोटा करने के लिए या तो पावर एक लगाया जाता है या तो तीन, तो एक लगाया तो छः आया, काम का नहीं है। चार का क्यू चार चक सोलह चक्के चौसठ और दो जोड़ेंगे छियासठ, आप ही बताइए छियासठ में कौन सा भाग देंगे, ग्यारह से भाग लग जाएगा, ग्यारह छक छियासठ। मैटर सॉल्व, आगे बढ़ते हैं बिल्कुल, ठीक है। चलो एकदम मक्खन की तरह इस टाइप के क्वेश्चन आपको कैलकुलेशन में भी दिखे दिखने दिख रहे होंगे। Four to the power forty one plus four to the power forty three, four to the power forty three और plus four to the power forty four में किस संख्या से पूर्णता विभक्त होगी। तो पहले ऐसे क्वेश्चन जब आ जाए ना तो ऐसे प्रश्नों में क्या करिएगा, कॉमन ले लीजिए। तो चार पर पावर इकतालीस कॉमन दिख रहा है, कह रहा है ऐसा जब क्वेश्चन आए ना तो कोई एक कॉमन ले लीजिए। तो कह रहे हैं सर कॉमन हमें दिखा चार पर पावर, ठीक है, four to the power forty one ले लीजिए कॉमन। तो यहां से तो पूरा निकल ही गया, तो एक बचा होगा ना, प्लस यहाँ बयालीस है ना तो चार पर पावर एक बचेगा, तैतालीस है तो इकतालीस दो तैतालीस, चार पर पावर दो बचेगा, यहाँ चौवालीस है, यहाँ इकतालीस है, चार पर पावर। क्यों? क्योंकि भाई गुना में पावर जुड़ जाए, इन दोनों को गुना करिएगा, हालांकि प्लस में है लेकिन यहाँ इंटू में है ना, तो आपका इकतालीस और एक बयालीस हो जाएगा, इकतालीस दो तैतालीस, इकतालीस तीन चौवालीस, ठीक है। तो अब देखिए चार पर पावर इकतालीस इंटू ये एक, ये चार, चार का स्क्वायर सोलह, चार का क्यू चौसठ, ठीक है। तो four to the power forty one.
Four to the power forty one into चार एक पाँच सोलह चौसठ होता है, सत्तर दस अस्सी पाँच पचासी। बताइए अब आप ही बताइए चार पर पावर इकतालीस में किससे भाग दे सकते हैं? चार पर पावर इकतालीस गुने पचासी में किससे भाग देंगे? बारह से पचासी में लगेगा ना, पावर छोड़िए पहले इसी में देखिए ना, ये ये भी नहीं लगेगा। यहाँ देखिए मिस्टेक है जी लड़का, ठीक है, यहाँ बारह नहीं होगा भाई, ठीक है ना, यहाँ एक छोटा सा मिस्टेक है और वो मिस्टेक ये है कि यहाँ हमें ऑप्शन में देना चाहिए था सत्रह, कितना देना चाहिए था? सत्रह। तो आप ये देखिए कि बारह से पचासी में लगेगा नहीं, उन्नीस से भी नहीं, अठारह से भी नहीं, तो भाई लगेगा किससे? तो सत्रह से लगेगा और ये बी नंबर ऑप्शन मिस्टेक है, ठीक है। तो ये कितने से भाग देंगे? सत्रह से, तो सत्रह पचे पचासी, तो आपका आएगा चार पर पावर इकतालीस गुने पाँच। खैर इसकी कोई आवश्यकता नहीं है, फिलहाल हम आंसर को क्या टिक लगाएंगे, सत्रह को टिक लगाएंगे। थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक है, सत्रह ऑप्शन में नहीं था, बारह बारह दो बार था, तो हम सत्रह को, यानी आपका फाइनली आंसर है कि भाई जिससे बाहर वाली संख्या में लग जाएगा वो आपका आंसर है, तो नीचे कुछ बचेगा नहीं ना। यहाँ तक क्लियर है सबका? चलिए एक और सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर सवाल है, ठीक है, सवाल है कि 100 से 400 के बीच कितनी संख्या है जो 5 और 7 से पूर्ण। देखिए 5 और 7 से विभाजित होने का मतलब है कि इसके एलसीएम से विभाजित होना, और 7 और 5 का एलसीएम होता है 35, सही बात। तो 100 और 400 के बीच पैंतीस दूनी सत्तर, पैंतीस दिया एक सौ पाँच, तो पहली संख्या एक सौ पाँच। देखिए ट्रिक से भी बना सकते हैं, ठीक है ना। और देखिए पहली 105 और आप सिंपल सी बात है, दूसरी 140, अगली 175, उसकी अगली 225, उसकी अगली चालीस बीस साठ, दो सौ साठ, ठीक है ना। उसके बाद दो सौ पंचानवे कर लीजिए ना, उसके बाद 330, 365, बस इतना ही है ना। कह रहे हैं इनके मध्य, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक बार और कर लेते हैं, एक सौ पाँच, एक सौ चालीस, एक सौ पचहत्तर, दो सौ पच्चीस, दो सौ साठ, नहीं दो सौ साठ कैसे भाई, देखिए शॉर्ट में बता रहे हैं, पच्चीस के बाद चालीस, फिर दो सौ सत्तर, फिर तीन सौ पाँच, फिर तीन सौ चालीस, फिर तीन सौ पचहत्तर। अब देख लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ ही संख्या तो है। सौ और चार सौ के बीच बोल रहा है ना भाई, एक सौ पाँच, एक सौ चालीस, एक सौ पचहत्तर। अच्छा एक सौ पचहत्तर के बाद पैंतीस ही तो जोड़ना, मिस्टेक हो रहा है हमसे, रुकिएगा तो। एक सौ पचहत्तर के बाद पैंतीस जोड़िएगा, दो सौ दस होगा, फिर दो सौ पैंतालीस होगा, फिर दो सौ अस्सी होगा, फिर तीन सौ पंद्रह होगा, फिर तीन सौ पचास होगा और फिर तीन सौ पचासी होगा। अब चेक करो, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। चलिए, इसका एक ट्रिक भी होता है, लेकिन वो ट्रिक उसके लिए एक स्पेशल टाइम देना पड़ेगा आपको, फिर वो वाला भी ट्रिक हम आपको बता, ऐसे हमने नॉर्मली बता दिया, ठीक है। ट्रिक ये होता है कि पहली संख्या ढूंढिए फिर अंतिम संख्या ढूंढिए। फॉर्मूला होता है अंतिम माइनस प्रथम डिवाइडेड बाई जिससे आपको भाग देना है थर्टी फाइव प्लस वन, ठीक है। वो ट्रिक लगाइएगा, काम आ जाएगा। फिलहाल ये छोटी सी वीडियो बहुत ही शानदार है, लाइक शेयर, हमारे एप्लीकेशन को जरूर इंस्टॉल करिएगा क्योंकि वहाँ पर हमने एक बहुत ही शानदार बैच लॉन्च किया है, संजीवनी बैच, जिसमें math zero to advance level तक हम पढ़ा रहे हैं और रीजनिंग के लिए टारगेट बैच। और ये बुक ट्रिकी मैथ ब्रह्मास्त्र जरूर खरीदें, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और ये हमारा खुद का रीजनिंग, ये सारी किताबें हम खुद लिखते हैं, खुद की लिखी हुई किताब है। रीजनिंग एक ऐसी किताब है, इस बुक को अगर आप लेते हैं ना तो आपको मार्केट की कोई भी बुक लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत ही शानदार बुक है और ये दोनों किताब बहुत ही बेहतरीन है, हमने लिखी है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अगर आप एप्लीकेशन पर जाते हैं तो बुक वाले सेक्शन में हमने जितनी भी किताबें लिखी हैं वो सारी किताबें आपको दिख जाएंगी। ओके, बाय बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में।